नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का आज के सबसे खास ज्योतिष कार्यक्रम में। तो सिंह राशि वालों, तो दोस्तों तैयार रहें, या तो होकर रहेगा और दरवाजा बिल्कुल बंद करके ही देखें। बस सच्चाई जानकर बेहोश मत हो जाना। आने वाले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन काल में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आपको हम बता दें कि इस रूप में आपके घर में पधारेगी मां काली, लेकिन यह गलती भूलकर भी मत करना। और दोस्तों, आखिर माता काली आपके घर क्यों आने वाली है? आखिर इतनी बड़ी क्या खुशखबरी मिलने वाली है, या फिर आपके जीवन में ऐसा कौन सा घटना होने वाला है जिसके कारण माता काली जी आपके घर पधारेंगे? और दोस्तों, आपको आखिर कौन सी ऐसी गलती नहीं करनी है जिनके बारे में हम आपको आज किस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, बहुत ही जबरदस्त ज्ञान का भंडार आज आपको मिलने वाला है इस वीडियो के माध्यम से, जिससे आप लोगों को देखकर बहुत खुशी होगी। जी हां दोस्तों, परंतु आप इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और आपको हम यह भी बता दें कि जब भी हमारे घरों में सुख शांति बनी होती है, हमारे घर में किसी प्रकार का कोई कलह क्लेश नहीं होती है, परिवार के हर एक लोग मिलजुल कर रहते हैं, या फिर लगातार पैसों की प्राप्ति हो रही है होती है, तो दोस्तों इसका एक ही मतलब निकलता है कि दिव्य शक्तियों की खास कृपा आपके घर पर पड़ रही है। लेकिन क्या हर एक घर में देवी शक्तियों की कृपा होती है? क्या हर एक घर में देवियों का आशीर्वाद होती है? तो ऐसे में आप एक बात का ध्यान जरूर रखिएगा दोस्तों, जिस घर में भी शुद्ध होती है, जिस घर के लोग परोपकार के कार्य में कार्य करते हैं दोस्तों, जिस घर में शांति होती है, जिस घर में सुबह सही समय पर पूजा पाठ होती है, जिस घर के लोग रोजाना नित्य भजन सुनते हैं दोस्तों, भजन गाते हैं और दोस्तों सामने वाले व्यक्ति को भी भजन सुनते हैं, इस तरह के घरों में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा से भरा रहता है। उसके घर में हमेशा देवी शक्तियों का आशीर्वाद होती है। दोस्तों, ऐसे ही घर में सदैव देवियां निवास करते हैं, क्योंकि जब भी आपके घर में कोई देवी वास करते हैं तो वह उसे घर में कभी भी नकारात्मक शक्ति रह नहीं सकती है, क्योंकि दोस्तों उन्होंने अपने शुद्ध कर्मों से उसे घर को एक मंदिर के समान बना लिया है। और आप तो जानते ही होंगे कि मंदिर में कभी भी नकारात्मक शक्तियां या फिर शैतानी शक्तियों नहीं आ सकती, वह केवल केवल शुभ शक्तियां ही पधार सकती हैं। जी हां दोस्तों, इस तरह के घर में सिर्फ और सिर्फ देवी माता ही पधार सकती हैं। और दोस्तों, अगर इस तरह घर आपका भी बन जाता है तो आप दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करोगे। जी हां दोस्तों, इस तरह के लोगों का कम कभी नहीं रुकते तथा उसके घर को कभी नजर दोष का सामना नहीं करना पड़ता है। घर के सदस्यों को कभी नजर नहीं लगता। यहां तक कि दोस्तों, अगर कोई इंसान आपके ऊपर इसी प्रकार का कोई तंत्र मंत्र काला जादू करवाता है तो उसका असर भी बेअसर हो जाता है, यानी कि दोस्तों इसका प्रभाव आपके घर में नहीं पड़ता है। और दोस्तों, दुनिया के हर एक देश में हर जगह के लोगों में और खासकर हमारे भारत देश में सबसे ज्यादा देखे जाते हैं कि लोग एक दूसरे से जलते बहुत हैं। और सबसे ज्यादा हमारे भारत देश में ऐसा होता है कि सामने वाले व्यक्ति के तरक्की को देखकर कुछ लोग जलने लगते हैं, उसके अंदर जलन भावना पैदा हो जाती है।
दोस्तों, आजकल किस दौर में लोग एक दूसरे से इतनी ज्यादा जलने लगे हैं कि जो जलन भाव है हमारे रिश्ते में कटुता लाती है। जैसे कि दोस्तों, हमारे पड़ोसी अगर कुछ खरीद कर ले आए या फिर वह लोग कुछ मुकाम हासिल कर लिया या फिर आप नहीं कुछ कार्यों में सफलता प्राप्त कर लें, तो आपके पास पड़ोस के लोग आपसे ही जलने लगते हैं और जो आपके करीब रिश्तेदार होता है वह भी आपसे जलने लगता है। दोस्तों, अगर आप नए सामान कुछ खरीद कर अपने घर में ले आए तो आपके आसपास के लोग तो चलेंगे ही आपसे, लेकिन आपके जो रिश्तेदार होते हैं, जो पड़ोसी सुधार होते हैं, यानी कि नजदीकी रिश्तेदार, वह भी आपसे जलने लगता है। तो इस वजह से दोस्तों, हमारे भारत देश में लोग एक दूसरे को देखकर बहुत ज्यादा जलते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों, उन्हें लगता है कि आखिर ये इतना तरक्की क्यों कर रहा है, इतना ज्यादा धन दौलत ये कहाँ से लाता है। दोस्तों देखिए, वह तो आपके सामने से आपको नहीं बोल सकता है, लेकिन पीठ पीछे आपसे बहुत चलाते हैं और आपको नीचे गिराने के लिए कई प्रकार के षड्यंत्र रचते हैं, जिससे आप उसके षड्यंत्र में फंस जाएं और जो आप जहां से पैसा कमा रहे हैं वह रास्ता आपका रुक जाए। लेकिन दोस्तों, जब भूल जाता है कि जिस व्यक्ति का कर्म अच्छा होता है, जो व्यक्ति अपने दिमाग से कम लेता है और बहुत ज्यादा मेहनती होता है, उसके ऊपर देवी देवताओं का आशीर्वाद होता है, तो फिर चाहे मनुष्य कितना भी कोशिश क्यों न कर ले, लेकिन कोई उसे व्यक्ति का बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। जी हाँ दोस्तों, हंड्रेड परसेंट सत्य भविष्यवाणी है। कृपया से मजाक ना समझे, नहीं तो बाद में आप बहुत पछताओगे। और साथ में आपको हम यह भी बता दें कि कल के दिन आपको बहुत बड़े खुशखबरी भी मिलेगी। दोस्तों, इतनी बड़ी खुशखबरी मिलेगी जिसे देखकर आपके पड़ोसी पुनः आपसे जलने लग जाएगा। लेकिन आप चिंता ना करें, आपका कुछ भी नहीं उखाड़ पाएगा और आप इसी तरह माता काली जी के आशीर्वाद से अपने जिंदगी में आगे बढ़ते रहोगे और तरक्की करते रहोगे। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपके ऊपर माता कालिका जी का हाथ है, इसलिए आपका दुश्मन आपका कुछ भी अहित नहीं कर सकता है। और साथ में दोस्त, आपको हम यह भी बताना चाहें कि आज का वीडियो बहुत खास है आपके लिए, इस मिस करने की गलती मत कीजिएगा और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक थोड़ा सा निवेदन है, यूं कह के थोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप अपने ऊपर मां काली जी का आशीर्वाद चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मां काली जरूर लिखें। आपके सारे अधूरे बिगड़े काम बन जाएंगे। तथा अगर आप अपने ऊपर गुरु जी का सीधा आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करते हैं, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे और आपको उसे आसानी से देख सके। तो चलिए मित्रों, आगे वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि आने वाले समय में आपका राशिफल कैसा रहने वाला है। आखिर आपको कौन सी वीडियो कुछ खबरियां मिलने वाली है, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, यानी कि दोस्तों संपूर्ण जानकारी हम आपको देने वाले हैं। बस आप चिंता ना करें और हमारे वीडियो के साथ अंत तक बन रहे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आपके राशिफल से। तो सिंह राशि वालों दोस्तों, मनचाही सफलता मिलेगी।
अचानक रुका हुआ पैसा मिल सकता है, इससे तनाव मुक्त महसूस करेंगे। सिर्फ दिल की बजाय दिमाग की आवाज को प्राथमिकता दें। किसी नजदीकी संबंधी के साथ चल रहे खराब संबंधों में दोबारा मधुरता आएगी। तथा दोस्तों, इस समय किसी भी तरह की यात्रा न करें क्योंकि सकारात्मक परिणाम नहीं मिलेंगे, बल्कि समय और पैसा ही नष्ट होगा। कोई निर्णय लेने में दिक्कत आए तो अपने महत्वपूर्ण कार्यों में किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह अवश्य ले। और हाँ, व्यावसायिक कार्यों को पूरा करने के लिए लोन लेने जैसी स्थिति बन सकती है। प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवसाय में सकारात्मक नतीजे सामने आएंगे। स्टाफ तथा सहयोगियों के साथ संबंध मधुर रखें तथा पारिवारिक जीवन पर अपनी व्यावसायिक परेशानियों को हावी ना होने दें। कोई मनोरंजक का प्रोग्राम बनाने से संबंधों में मधुरता आएगी। प्रेम संबंध के प्रति ईमानदार रहे। स्वास्थ्य स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु महिलाओं को अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहना जरूरी है। इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है। इसी के साथ दोस्तों, आपको हम यह भी बता दें कि जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ेगा। जरूरत होने पर लोगों की मदद लें। आज चिंता छोड़कर खुद को आराम दें। मित्रों के साथ वक्त बिताएं, मन को प्रसन्नता प्राप्त होगी तथा आप मानसिक और शारीरिक तौर पर थकान महसूस कर सकते हैं। थोड़ा सा आराम और पौष्टिक आहार आपके ऊर्जा स्तर को उठाए रखने में अहम साबित होगा। दीर्घावधि मुनाफे के नजरिए से स्टॉक और म्यूचुअल फंड में निवेश करना फायदेमंद रहेगा। सबको अपनी महफिल में दावत दें, क्योंकि आपके पास आज अतिरिक्त ऊर्जा है जो आपको किसी पार्टी या कार्यक्रम का आयोजन करने के लिए प्रेरित करेगी। प्यार बहार की तरह है, फूलों, रोशनी और तितलियों से भरा हुआ। आज आपका रोमानी पहलू उभर कर आएगा। दफ्तर में हुए बदलावों से आपको आखिरकार लाभ ही मिलेगा। आज आप सारे रिश्तों और रिश्तेदारों से दूर होकर अपना दिन किसी ऐसी जगह पर बिताना पसंद करेंगे जहां जाकर आपको शांति प्राप्त होती है। आप महसूस करेंगे कि आपके जीवन साथी में शहद से भी ज्यादा मिठास है तथा दिन की शुरुआत अच्छी खबर से होगी। आप काफी समय से जिस योजना पर काम कर रहे थे वह आज फलीभूत होगी। सहकर्मियों के साथ कहीं बाहर जा सकते हैं, आपको अच्छा लगेगा। आज वित्त संबंधी कोई फैसला लेंगे जो भविष्य में लाभकारी साबित होगा। आज किसी तीर्थ की यात्रा भी कर सकते हैं तथा आज का दिन आपके लिए कुछ अजीब सा रहेगा। ऐसी कुछ घटनाएं भी घट सकती हैं जिनके होने की आपने कभी उम्मीद भी नहीं की होगी। यह महत्वपूर्ण रहेगा कि आप ग्रहों की स्थिति का ध्यान रखते हुए यह समझने की कोशिश करें कि वे आपको किस दिशा में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। जीवन के इस मुद्दा पर सही रास्ते का चुनाव कर पाना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। और हाँ दोस्तों, इन बातों का भी ध्यान रखें कि बहुत सारे प्रेमियों में से छांट कर किसी एक को चुनने की कोशिश में अधिक समय व्यर्थ न करें।
आपका व्यक्तित्व आकर्षक है, लेकिन इस समय आपकी किस्मत के साथ न देने के कारण आपका जादू काम नहीं कर रहा। जब आप किसी निष्कर्ष पर पहुंचेंगे तब आपको समझ आएगा कि आपने बिल्कुल ठीक किया है तथा आज आपको ऐसे लोगों का सामना करना पड़ सकता है जो अपने दृष्टिकोण और मांग में काफी तेज होंगे, लेकिन अपने पेशेवर लाभ और अपनी कंपनी के प्रचार के लिए ये सब आपको झेलना और सहना पड़ सकता है। हालांकि आपके शांति और धैर्य को देखकर एक सफल विज्ञापन एजेंसी व्यापार के लिए आपसे संपर्क कर सकती है और अगर सब कुछ ठीक रहता है तो आपको एक उन्नत पद पर पदोन्नत किया जा सकता है। और हाँ, आज अपनी दार्शनिकताओं तथा विचारों को किसी के साथ बांट लेने का मौका देखें। आपकी मुलाकात एक बेहतरीन व्यक्ति से हो सकती है। इससे एक खूबसूरत दोस्ती या अच्छी साझेदारी भी जन्म ले सकती है। थोड़े से ध्यान से देखने से आप अपने आसपास से बहुत सारी चीजें सीख पाएंगे और यह ज्ञान आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। आप किसी ऐसे व्यक्ति से भी मिल पाएंगे जिसके विचार आपसे मिलते हों तथा आपको आज अपने ऑफिस के काम के कारण बिना बात की चिंता और तनाव रहेगा। आपको यह समझने की जरूरत है कि आप हर किसी को खुश नहीं रख सकते। ऐसा करने की कोशिश से आप व्यर्थ का तनाव ही मोल लेंगे, जिससे आपकी सेहत प्रभावित होगी। इन सब चीजों के स्थान पर आपको काम से छुट्टी लेकर आराम करने की जरूरत है, जिससे आपकी ऊर्जा बनी रहे। आपको अपने मानसिक तनाव को दूर करने के लिए कुछ राहत पहुंचाने वाले व्यायाम करने चाहिए। और साथ ही में दोस्तों, आज आप सकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए हैं और आज आपके हैरान होने की संभावना है, क्योंकि आपके प्रबंधन कौशल की वजह से आप पाएंगे कि आपने कितना कुछ पाया है। आपके सारे बकाया कार्य पूर्ण हो जाएंगे और मुश्किल परियोजनाओं के रास्ते में जो रुकावट थी वो पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी। आप न केवल आसानी से अपने सभी कार्यों का बोझ खत्म करने में सक्षम होंगे, बल्कि अपने उत्साह के साथ आप आसपास हर किसी को प्रभावित करने में भी सक्षम होंगे तथा आपकी सबसे बड़ी पूंजी आपकी हंसने हंसाने की शैली है। अपनी बीमारी को ठीक करने के लिए इसका उपयोग करके देखें। अटके हुए मामले और घने होंगे वह खर्चे आपके दिमाग पर छा जाएंगे। घर में कुछ बदलाव आपको काफी भावुक बना सकते हैं, लेकिन आप अपनी भावनाएं उनके सामने जाहिर करने में कामयाब रहेंगे जो आपके लिए खास हैं। आपके महंगे तोहफे भी आपके प्रिय के चेहरे पर मुस्कान लाने में नाकाम साबित होंगे, क्योंकि वह उनसे कतई प्रभावित नहीं होगा होगी। कामकाज में थोड़ी मुश्किल के बाद आपको दिन में कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। चिट्ठी पत्री में सावधानी बरतने की जरूरत है। वैवाहिक जीवन में आप कुछ निजता की जरूरत महसूस करेंगे तथा सिंह राशि का आज का राशिफल, आज के दिन आप बिना झंझट विश्राम कर सकेंगे। अपनी मांसपेशियों को आराम देने के लिए तेल से मालिश करें। आज आपको अपने भाई या बहन की मदद से धन लाभ होने की संभावना है। अपने परिवार के सदस्यों की जरूरतों पर ध्यान देना आज आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। किसी छोटी मोटी बात को लेकर भी आपके प्रिय से आपकी नोक झोंक हो सकती है। काम में आपकी दक्षता की आज परीक्षा होगी। इच्छित परिणाम देने के लिए आपको अपनी कोशिशों पर एकाग्रता बनाए रखने की जरूरत है। आज खाली वक्त किसी बेकार के काम में खराब हो सकता है। खर्चों को लेकर जीवन साथी से तनातनी संभव है। और इसी के साथ दोस्तों, आपको हम बता दें कि आज आप बहुत सृजनात्मक अनुभव करेंगे।
खूबसूरती की प्रशंसा के साथ साथ खुद भी कुछ खूबसूरत चीज बनाना चाहेंगे। दिन कलाकारों के लिए विशेष अच्छा है। हालांकि आज शुरू किए हुए कार्यों को आज ही पूरा कर लें, क्योंकि अचानक आप विकर्षित सा अनुभव करने लगेंगे। यह भावना काफी सामान्य है, लेकिन आप इसके कारण बिना बात निराश सा अनुभव करेंगे तथा आप आसानी से अपना ध्यान कहीं एक जगह नहीं लगा पाते और इसीलिए ऐसे लोगों की बहुत प्रशंसा करते हैं जो फोकस कर पाने की क्षमता रखते हैं। अब समय आ गया है कि आप भी यह विशेषता सीखकर अपने जीवन में भी कार्यान्वित करें। आपको किसी महत्वपूर्ण काम पर फोकस करने की जिम्मेदारी मिलेगी, इसे हाथ से जाने न दें। सुबह जल्दी उठकर योग करने से भी आपको मदद मिलेगी। और हाँ दोस्तों, संतुलन बनाना आज का प्रमुख विषय रहेगा और आप अपनी आय और व्यय के बीच एक संतुलन हासिल करने की कोशिश करेंगे। आप अपनी आय के पूरक के लिए एक दूसरी नौकरी की तलाश शुरू कर सकते हैं और आज आपको एक बहुत अच्छा अवसर मिलने की संभावना है। साथ ही साथ आप अपने व्यय को भी नियंत्रित करने के लिए खर्चों पर लगाम लगाएंगे तथा आपके सामने इन दिनों कुछ नई चीजें आई हैं। अपने सामने आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहें। पूछे गए प्रश्नों का जवाब दें। आपको अभी और भी प्रयास करने हैं और इससे आपकी तरक्की की मजबूत नींव पड़ेगी। इन सब के बीच खुद को तरोताजा करना और खुश रखना न भूलें तथा दोस्तों तथा अपने नकारात्मक रवैये के चलते आप प्रगति नहीं कर पा रहे हैं। यह इस बात को समझने का सही वक्त है कि चिंता की आदत ने आपके सोचने की क्षमता को खत्म कर दिया है। हालात के उजले पहलू की ओर देखें और आप पाएंगे कि चीजें सुधर रही हैं। अगर आप सूझबूझ से काम लें तो आज अतिरिक्त धन कमा सकते हैं। अपने मेहमानों से खराब बर्ताव न करें। आपका ऐसा व्यवहार न केवल आपके परिवार को दुखी कर सकता है, बल्कि संबंधों में दूरी भी पैदा कर सकता है। एक तरफा प्यार आपके लिए काफी खतरनाक साबित होगा। आज के दिन कार्यालय का माहौल बढ़िया बना रहेगा। इस राशि के जातक आज के दिन अपने भाई बहनों के साथ घर पर कोई मूवी या मैच देख सकते हैं। ऐसा करके आप लोगों के बीच प्यार में इजाफा होगा। शादीशुदा जिंदगी के नजरिए से यह थोड़ा मुश्किल वक्त है। और हाँ दोस्तों, आपकी सहन शक्ति और समझ की परीक्षा ले सकता है। अपने मूल्यों को दरकिनार करने से बचें और हर फैसला तार्किक तरीके से लें। व्यापार में आज अच्छा खास मुनाफा होने की संभावना है। आज के दिन आप अपने बिजनेस को नई ऊंचाइयां दे सकते हैं। नया रूप रंग, नए कपड़े लत्ते, नए यार दोस्त आज का दिन खास बनाएंगे। अपने प्रिय की गैर जरूरी भावनात्मक मांगों के सामने घुटने न टेकें। अगर आप कई दिनों से कामकाज में दिक्कत महसूस कर रहे हैं तो आज के दिन आपको राहत महसूस हो सकती है। अपना समय और ऊर्जा दूसरों की मदद करने में लगाए, लेकिन ऐसे मामलों में पर डी से बचें जिनसे आपका कोई लेना देना नहीं है। जीवन साथी की ओर से जानबूझकर भावनात्मक चोट मिल सकती है, जिसके चलते आप उदास हो सकते हैं तथा आज चलते हुए सावधान रहें, हल्की खरोचें आ सकती हैं। पद्यम न चाहते हुए भी आप किसी करीबी को बातों बातों में नाराज कर सकते हैं।
आज केवल अपने काम से ही मतलब रखना उपयुक्त रहेगा। सिनेमा या किसी और मनोरंजक कार्यकलाप में समय बिता सकते हैं तथा आज का दिन अपने साथ बहुत सी सकारात्मक भावनाएं लाएगा और आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहेगा। मानसिक रूप से खुश होने के कारण आप अच्छी सेहत का भी आनंद ले पाएंगे। हालांकि आपको अपनी पोस्चर, मुद्रा तथा पिछले कुछ दिनों से आपके वर्तमान या होने वाले संबंध को लेकर आपके मन में ढेर सारी चिंताएं और संदेह हैं। आज सारे संदेह मिट जाएंगे और आप अपने संबंध और अपने पार्टनर के बारे में स्पष्ट होकर सोच पाएंगे। आप अपनी लव लाइफ के बारे में अच्छा और स्पष्ट निर्णय भी ले पाएंगे। और हाँ, आपकी करियर से संबंधित योजना बिगड़ रही है। आप एक बात पर अपना दिमाग एकाग्रचित नहीं कर पा रहे हैं। आप सोच सोच कर समय को बर्बाद कर रहे हैं। आप किसी भी अनुभवी पेशेवर या एक कैरियर सलाहकार से सलाह ले सकते हैं। एक कैरियर सलाहकार के मार्गदर्शन से आपको एक मार्ग मिल सकता है। आज आप अपने करियर के बारे में एक दिशा में सोच सकते हैं। इसी के साथ उपाय की बात करें तो दोस्तों, अच्छी सेहत के लिए पूर्व की ओर मुख करके भोजन करें, अपना ख्याल रखें।